A very good morning to all of you dear दोस्त, आप लोग का हमारे YouTube channel Gothrough Fine Art में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही में वीडियो देखने के बाद अगर वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक कर दें। दोस्तों, और अगर लगे आपको कि ये वीडियो दूसरे के लिए भी हेल्पफुल है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ अगर आप हमारे लेटेस्ट वीडियो अपने फ़ोन पे सबसे पहले चाहते हैं तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। दोस्तों, अगर आप एन टी ए नेट की तैयारी कर रहे हैं या के वी एस या एन वी एस की तैयारी कर रहे हैं, DsssB की तैयारी कर रहे हैं और अगर आप विजुअल आर्ट के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभकारी होगा। दोस्तों, मैं पहले क्या क्या डाल चुकी हूँ वीडियो, उसका एक थोड़ा ग्लिम्स देख रहे हैं। मैं के वी एस दो हज़ार अठारह के विजुअल आर्ट के English paper, Hindi paper, reasoning ability सब डाल चुकी हूँ। साथ ही साथ में मुग़ल मिनिएचर पेंटिंग से जो उनके कोर्ट पेंटर हैं, जैसे कि हुमायूं, अकबर, जहांगीर, ये सब आपको मालूम होगा, तो कोर्ट पेंटर थे मीर सैयद अली और अब्दुल समद सिराजी, उनसे भी वीडियो डालती हूँ। दोस्तों, इसमें मैं पार्ट टू है इसलिए फिफ्टी ऑथर एंड बुक है, बट पार्ट वन में ही डाल दी हूँ और पूरे सौ बुक एंड ऑथर डाली हूँ। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लें। साथ ही साथ एक दिन मैंने सोची कि बिहार से मैं बिलोंग करती हूँ तो क्यों ना बिहार के फोक आर्ट को लेके कुछ किया जाए। तो बिहार म्यूजियम पटना में विजिट की थी, तो उसमें से मैं मंजूसा आर्ट, टिकुली आर्ट और मधुबनी आर्ट के ऊपर एक छोटा सा ग्लिम्स है, कह सकते हैं कि म्यूजियम विजिट करवाएं, that's it, कुछ इलाबोरेट नहीं है, ठीक है। और अगर आप N T A NET, K V S, N V S, D S S B ये सब की एग्ज़ाम दे रहे हैं और अगर आप विजुअल आर्ट के स्टूडेंट हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, आज के चैनल में हम आप लोग को प्रॉपरली नेट के लेवल पे वीडियो डाले हैं। कभी कभी के वी एस और एन वी एस में भी ऐसे क्वेश्चन देखे जाते हैं, बट नेट के तौर पे हमेशा ही एक क्वेश्चन इससे रिलेटेड आते ही आते हैं। दोस्तों, आप लोग ने देख ही लिया होगा कि आज हम Monuments के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो Monuments में क्या क्या बात करेंगे, बहुत सारे पच्चीस से तीस में Monuments आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, इंपॉर्टेंट मोन्यूमेंट्स शेयर कर रही हूँ। Monuments तो एक सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, बहुत सारे Monuments जो इंपॉर्टेंट Monuments है, जो एन टी ए नेट में आने की पूरी पूरी संभावना रखती है, उसे डिस्कस करेंगे। तो QUTUB MINAR, DHAI DIN KA JHOPRA, SULTANGARHI, अलाईदीन ALAI DARWAZA, अटाला मस्जिद, ये सब की मैं डेट बताऊंगी कि कब, कौन से डेट में हुआ, किसके द्वारा बनाया गया और कौन से प्लेस में है, ठीक है। और साथ ही साथ इसकी जो है कौन से मटेरियल है, ठीक है। तो आइए बिना देरी किए हुए कंटेंट पे आते हैं। आज का पहला मॉन्यूमेंट है Quwat ul Islam और इसकी डेट जो है eleven ninety two A D है, बिल्ट बाय कुतुबुद्दीन ऐबक और ये मामलुक डायनेस्टी का है और यह दिल्ली में है। दोस्तों एक और रिक्वेस्ट और बोल रिक्वेस्ट नहीं, आप लोगों को मैं सलाह देना चाहूँगी कि वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि आज मैं आपको एक टिप्स दूंगी कि कैसे आपको ये सारे ही Monuments याद रखने हैं और बिना कंफ्यूज हुए अगर क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं तो कैसे आप उसे गलत ना करेंगे। बहुत लोग मुझे कहते हैं कि डेट कैसे याद करें, क्रोनोलॉजी कैसे याद करें, बट आप लोग को मालूम होगा कि नेट में ज़्यादातर क्रोनोलॉजी ही पूछा जाता है, तो आपको याद तो करना पड़ेगा ही, बट हम ट्रिक से याद करवाएंगे और आपको ये बहुत जल्दी याद हो जाएगा, ठीक है। दूसरा नंबर है QUTUB MINAR और इसका डेट है eleven ninety nine A D और ट्वेल्थ सेंचुरी। अगर अलेवन नाइन्टी नाइन दे तो वो लिख दें और नहीं रहता है तो ट्वेल्थ सेंचुरी, ठीक है। QUTUB Minar built by Qutubuddin Aibak और यह दिल्ली में है। तीसरा मॉन्यूमेंट है घियासुद्दीन तुगलक और इसकी टाइमलाइन है या फिर डेट दोनों ही बोल सकते हैं thirteen twenty two thirteen twenty five A D और ये बनाया गया है तुगलकाबाद तुगलकाबाद द्वारा बनवाया गया है, ठीक है, और यह दिल्ली में है। चौथा है अढ़ाई दिन का झोपड़ा और इसका डेट है आपका twelve hundred A D, built by Qutubuddin Aibak और यह मामलुक डायनेस्टी का है और उन इनकी प्लेस जो है दिल्ली में है। पांचवा है सुल्तानगढ़ी और इनका date twelve thirteen one A D है और यह जो है दिल्ली में है। AlaiDarwaza तेरह सौ दस ए डी में का इसका डेट है और यह भी दिल्ली में है। अटाला मस्जिद अटाला मस्जिद चौदह सौ आठ ए डी का है और यह अहमदाबाद में है। दोस्तों इसकी ट्रिक्स क्या है, इसे हम कैसे याद करेंगे, वीडियो के साथ बने रहें। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आइए दूसरा मॉन्यूमेंट्स देखते हैं। अढ़ाई दिन का झोपड़ा और यह बिल्ट हुआ, इसकी डेट है twelve hundred A D, Qutubuddin Aibak, ये भी मामलुक डायनेस्टी का है और यह अजमेर में बनाया गया है, ठीक है। Sultangarhi twelve hundred thirteen one A D बारह सौ इकतीस ए डी दिल्ली में है। AlaiDarwaza तेरह सौ दस ए डी दिल्ली में है। अटाला मस्जिद चौदह सौ आठ ए डी और यह अहमदाबाद में है। तीन दरवाज़ा चौदह सौ पंद्रह ए डी built by Sultan Ahmad Shah, Ahmedabad में है। दाखिल दरवाज़ा चौदह सौ पच्चीस एडी और यह गौड़ उत्तर प्रदेश में है। लास्ट बार नेट में और या फिर Nvs में ये क्वेश्चंस आया था। चांद मीनार चौदह सौ पैंतालीस एडी बिल्ट बाय अलाउद्दीन और यह दौलताबाद में है। नेट के लेवल पे क्वेश्चंस आ चुके हैं। Jahaj Mahal चौदह सौ बावन एडी लोडी डायनेस्टी और यह मांडू में स्थित है। इससे क्रोनोलॉजिकल क्वेश्चंस आ चुके हैं। Jahaj Mahal दिया हुआ था, QUTUB MINAR दिया हुआ था और एक कुछ दिया हुआ था। जामी मस्जिद चौदह सौ सत्तर एडी और यह जौनपुर में स्थित है। देखिए, we can also found Jami और Jama Masjid in Delhi sixteen fifty A D Shahjahan period, don't confuse, ठीक है, इसे आप ध्यान रखिएगा। और हम आपको अभी जामा मस्जिद जो दिल्ली में है उसके बारे में नेक्स्ट स्लाइड में बात करेंगे। आइए नेक्स्ट स्लाइड की ओर चलते हैं। मॉन्यूमेंट है आपका फिरोज मीनार और यह चौदह सौ छियासी एडी का है, built by Saifuddin Firoz. Golconda fort, इसकी डेट जो है पंद्रह सौ बारह एडी है और built by Qutb Shahi dynasty. Sher Shah का मकबरा डेट पंद्रह सौ चालीस है और यह सासाराम में स्थित है। हुमायूं का मकबरा पंद्रह सौ साठ एडी और यह भी दिल्ली में स्थित है। फतेहपुर सिकरी पंद्रह सौ उनहत्तर और सिक्सटीन सेंचुरी का माना जाता है, जो कि मुगल एम्पायर का है और यह शायद शाहजहां के द्वारा बनाया गया था। कंफ्यूज हूँ मैं थोड़ी, ठीक है, आप लोग को अगर इसका आंसर पता हो तो कमेंट करें। दीवाने खास पंद्रह सौ इकहत्तर एडी और ये मुगल एम्पायर अकबर के द्वारा बनाया गया है। चार मीनार fifteen hundred ninety one A D built by Mohammad Quli Qutb Shah और यह जो है हैदराबाद में स्थित है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर लेटेस्ट वीडियो आप अपने फ़ोन पे सबसे पहले चाहते हैं तो प्रेस आइकन बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। हुमायूं का मकबरा पंद्रह सौ साठ एडी और यह जो है दिल्ली में है। फतेहपुर सिकरी पन आ, अच्छा ये मैं करवा चुकी हूँ ना, मैं चार मीनार तक सॉरी दीवाने खास तक करवा दी थी, तो हम चार मीनार से देखेंगे। ये स्लाइड मैं इसलिए भी ऐड की हूँ क्योंकि इसमें से हमें कुछ कुछ मटेरियल के बारे में, मटेरियल तो बहुत सारे मालूम थे बट कुछ कुछ की मैं मटेरियल डाल दी हूँ, ठीक है। चार मीनार पंद्रह सौ इक्यानवे एडी मोहम्मद कील कुतुब शाह हैदराबाद और यह जो है मटेरियल ग्रेनाइट यूज किया गया है। बुलंद दरवाज़ा सोलह सौ दो एडी और अकबर द्वारा बनाया गया है, यह फतेहपुर सिकरी में। ये क्वेश्चन बहुत बार देखे गए हैं नेट के लेवल पे। ये एक तो बुलंद दरवाज़ा, एक चार मीनार और Jahaj Mahal, QUTUB MINAR, ये तो आप याद ही कर लें, इससे तो क्वेश्चंस आते ही आते हैं।
इतमादौला सोलह सौ अट्ठाईस A D, Noorjahan Agra. Taj Mahal सोलह सौ इकतीस A D, built by Shahjahan, और यह आगरा में है। और इसमें जो मटेरियल यूज किया गया है वो मकराना मार्बल यूज किया है किया गया है। मार्बल तो सबको मालूम होता है, बट कौन सा मार्बल यूज किया गया ये नहीं पता होता, और कभी कभी क्वेश्चंस पूछ दिए जाते हैं कि Taj Mahal में कौन सा मार्बल यूज किया गया है। Red Fort sixteen thirty nine A D, built by Shahjahan, और यह जो है दिल्ली में है। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इससे क्वेश्चंस नेट में बार बार देखे जा चुके हैं। अगला मॉन्यूमेंट है मोती मस्जिद, इसकी डेट जो है सिक्सटीन फोर्टी सिक्स से फिफ्टी थ्री है और यह जो है आगरा में स्थित है। जामी मस्जिद, जामी मस्जिद जो है इंडिया का सबसे बड़ा मस्जिद है, ठीक है। अगर ऐसे भी क्वेश्चंस आ जाए कि इंडिया बिगेस्ट हाईएस्ट मॉस्क, तो आपको जामी मस्जिद आंसर करना है। यह जो है सिक्सटीन फिफ्टी से फिफ्टी सिक्स डेट के टाइम पे बना है और यह जो है शाहजहाँ के द्वारा बनवाया गया था और यह दिल्ली में है। गोल गुम्बज sixteen fifty nine A D, built by Adil Shah, और यह बीजापुर में है और इसमें material brick and lime stone use किया गया है। ब्रिक तो पता ही होगा किसे बोलते हैं, ईंट को, और लाइम स्टोन मालूम ही होगा चूना पत्थर को। अगला मॉन्यूमेंट देखते हैं पंचमहल, बिल्ट बाय अकबर, और यह जो है फतेहपुर सीकरी में। दोस्तों जैसा कि मैं आप लोग से प्रॉमिस की थी कि मैं इसके ट्रिप्स और टिक ट्रिक बताऊंगी कैसे इसे याद करना है, उससे पहले हम एक क्वेश्चन देख लेंगे जिसका आंसर्स आप लोग को करना है, ठीक है। ये जो आप एक स्कल्पचर देख रहे हैं, इनके आर्टिस्ट का नाम बताना है और इसके अगर टाइटल आप बता सकते हैं तो टाइटल भी बता सकते हैं। क्वेश्चन है आपका, recognise the artist name and title of the work, comment the answer in the box, ठीक है, कमेंट बॉक्स। आपका ऑप्शन है पहला मिकेल एंजेलो, दूसरा रोंदा और तीसरा है डोनाटेलो। मैंने यहाँ पे सिर्फ आप लोग को आर्टिस्ट नाम डाली हूँ, इसमें से एक आर्टिस्ट आपका आंसर हो जाएगा। कमेंट करें अगर आपको पता है तो, और साथ ही साथ अगर आप इस टाइटल का, इस वर्क का टाइटल जानते हैं तो वो भी कमेंट करें, ठीक है। दोस्तों बीच में मैं एक क्वेश्चन इसलिए डाली हूँ ताकि आप भी अपने आप को पहचान सके और जान सके कि आपकी नॉलेज कितनी है। तो आइए अब हम ट्रिक्स के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए ट्रिक्स ऐसा है कि Quwat ul Islam है, QUTUB MINAR है, तो आप लोग ऐसे याद इसे कर लें कि पहले हम Quwat ul Islam घूमने जाएंगे, फिर QUTUB MINAR घूमने जाएंगे, फिर गयासुद्दीन तुगलक जाएंगे, उसके बाद अढ़ाई दिन का झोपड़ा, फिर सुल्तानगढ़ी। और अगर ऐसे नहीं याद कर पाते तो ऐसे भी कर सकते हैं कि सबसे पहले डबल क्यू आएगा, फिर जो आपका गैस आएगा, गैस के बाद ट्रिपल ए आ जाएगा, फिर आपका सात आ जाएगा, सुल्तानगढ़ी, अटाला मस्जिद, ALAI DARWAZA, अटाला मस्जिद और तीन दरवाज़ा, ये तीन चारों मिला के सात बन रहे हैं तो सात हो जाएगा। फिर दाखिल दरवाज़ा, चार मीनार, Jahaj Mahal और जामी मस्जिद। इस तरह से अगर आप लोग दो बार भी देख लेंगे ना ध्यानपूर्वक तो आप लोग को याद हो ही जाएगा। और नहीं तो अगर आपको कोई ट्रिक्स से याद होता है तो आप अपना ट्रिक्स भी यूज कर सकते हैं। मैं तो अपना नेट का जब एग्ज़ाम दी थी और मैं जब जे आर एफ निकाली थी तो मैं तो ऐसे ही ट्रिक्स यूज़ की थी और हमने जे आर एफ फाइनली निकाल लिए हैं। ठीक है, तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई हो तो please Gothrough Fine Art को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इनका लाभ उठा पाएँ। कल फिर मिलेंगे हम एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day. And हम हमेशा बोलते हैं smart work rather than hard work.